गर्मी की दोपहर है। एक मिठाई वाली आंटी, जिनका नाम है आंटी माला, अपने ठेले पर तरह तरह की रंग बिरंगी मिठाइयां सजा रही हैं। दो दोस्त, रोहन और कबीर, आंटी के ठेले के पास बैठकर कुछ मीठा खाने का मन बनाते हैं, लेकिन उनके पास पैसे नहीं हैं। दोनों दोस्त इस पर हंसी मजाक करते हैं, लेकिन मन ही मन यह करने की ठान लेते हैं। रात का समय है। आंटी माला अपने ठेले को समेट रही होती है। रोहन और कबीर छुपकर ठेले के पास आते हैं और एक लड्डू उठाकर भागने लगते हैं, लेकिन तभी आंटी माला उन्हें पकड़ लेती हैं। आंटी माला बच्चों को प्यार से समझाती हैं कि चोरी करना गलत है। रोहन और कबीर को अपनी गलती का एहसास होता है और वे आंटी से माफी मांगते हैं। आंटी माला दोनों दोस्तों को माफ कर देती हैं। बच्चे खुशी खुशी मिठाई खाते हैं और वादा करते हैं कि अब कभी चोरी नहीं करेंगे।